नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आपको आप अच्छे होंगे और आपको जो बता रहा हूं मैं समझ में आ रहा होगा। इससे पहले जो लेक्चर्स आपने देखे होंगे। आज हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज फोर पॉइंट फोर। ठीक है, थोड़ा जो है कॉपरेट करिए, आपकी हेल्प चाहिए। इसको वीडियो को जितने मैंने पढ़ाए हैं लेक्चर्स अब तक, इनको शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए, ठीक है, और जो है अपना प्यार देते रहिए ऐसे ही। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज है एक्सरसाइज फोर पॉइंट फोर, इस चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज है ये, ठीक है। केवल दो ही क्वेश्चन दे रखे हैं, बुक है N C E R T class ninth की मैथ्स की, केवल दो ही क्वेश्चन हैं। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, वीडियो शॉर्ट रहेगी ये। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपको बोला है कि ये y is equal to three है, इसको रिप्रेजेंट करिए। पहला है वन वेरिएबल फॉर्म में और second is in two variable form, ठीक है। तो दोस्तों वन वेरिएबल में तो ये दे ही रखा है ना, अगर आप देखोगे y is equal to three तो उसमें y variable है, तो वन में तो दे ही रखा है, तो फर्स्ट का जो आंसर है वो तो y is equal to three हो ही जाएगा। टू वेरिएबल में रिप्रेजेंट करना है मुझे, तो उसका क्या करेंगे हम, जो x है उसका कोएफिशिएंट रख दो zero plus one into y is equal to three. अब ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये टू वेरिएबल में आ गया, x भी और इसमें y भी है, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो जो आंसर तो y equal to three आएगा, लेकिन it is a it is in a two variable representation form. बात समझ में आ रही है? चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, सेम एक्सरसाइज का। उसमें भी कह रहा है कि जो आपको two x plus nine is equal to zero represent करना है वन वेरिएबल में और टू वेरिएबल में। तो वन में दे रखा है, ये एक वन वेरिएबल फॉर्म है, ये वन वेरिएबल फॉर्म में आपको गिवन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर x एक सिंगल वेरिएबल है। अब इसको लिखना है टू वेरिएबल में, तो two x plus zero into y plus nine equal to zero कर दूंगा तो ये किस में आ जाएगा, ये टू वेरिएबल में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अब वेरिएबल टू हो गए हैं, x भी और y भी है, दो वेरिएबल यहाँ पर आ गए हैं, इसलिए अब ये टू वेरिएबल में आ गया। तो दोस्तों यहाँ पर जो है चैप्टर खत्म हो जाता है। एक बार रिकैप देख लेते हैं, रिवीजन सा थोड़ा कर लेते हैं, जिससे कि आपको जो पीछे का था सारा समझ में आ जाएगी क्या बताया था मैंने, और फिर ये वीडियो ख़त्म हो जाएगी। यहाँ पर चैप्टर भी फिनिश हो जाएगा। अगली बार नेक्स्ट चैप्टर के साथ आपके सामने मैं हाजिर होऊंगा। तो भाई इसमें बताया था मैंने आपको कि a x plus b y plus c is equal to zero, अगर ये फॉर्म कहीं पे दिख जाए आपको तो ये है आपका linear equation in two variables. क्यों है? क्योंकि यहाँ पर दो वेरिएबल्स हैं एक्स और वाई, जिनकी डिग्री वन दे रखी है, डिग्री वन है इसलिए लीनियर है, और वेरिएबल दो हैं इसलिए ये टू वेरिएबल इक्वेशन दे रखी है आपको। फिर इसमें बताया गया था कि वर्ड प्रॉब्लम्स थी, आपको वर्ड प्रॉब्लम दे रखी है और उस वर्ड प्रॉब्लम को पढ़ के कन्वर्ट करना है उसको इक्वेशन फॉर्म के अंदर। जैसे मैंने बोला कि भाई राम की एज राम की एज अपने बेटे से ट्वाइस है, twice of his son's age, ठीक है, ये मैंने बोला। अब आपको इसको चेंज करना है इक्वेशन में, तो भाई राम की एज को अगर आप y मान लेते हो, ट्वाइस मतलब टू मल्टीप्लाई सन की एज को आपने x मान लिया, तो y y कितना आ जाएगा, ये it comes equal to two x, ठीक है, कन्वर्ट हो गया ना। इस तरीके से क्वेश्चन आए थे। इसके बाद था कि जो है इसका ग्राफ ड्रॉ करना, इसी का ही ग्राफ ड्रॉ करना अगर आपको, तो जो है यहाँ पर वैल्यू एक टेबल फॉर्म करी थी हमने, x और y रखा, दो वैल्यूज मैंने पुट कर दी, x की माना रखा मैंने ज़ीरो तो y आ जाएगा यहाँ पे ज़ीरो, रखा मैंने वन तो y to आ जाएगा। इसको प्लॉट कर दो ग्राफ में तो ग्राफ बन जाएगा भाई, यहाँ पर जो है वन और टू, यहाँ minus one minus two, one और टू, माइनस वन माइनस टू, ये पॉइंट तो जीरो कॉमा जीरो हो गया फर्स्ट वाला, one comma two, one comma two यहाँ पे आ जाएगा। ये इनको मिलाते हुए लाइन खींच देंगे तो जो है ये आपकी इस ग्राफ की इक्वेशन भी, इस इक्वेशन का ग्राफ भी हमें मिल जाता है। इसके बाद था पूछता है कि देखिए अच्छा आपको दिया है एक पॉइंट है जीरो कॉमा टू, क्या ये इसको सेटिस्फाई करता है, रखते हैं पुट करते हैं तो y is equal to two into zero, तो, तो ज़ीरो आ रहा है ना, टू तो नहीं आ रहा y, तो मतलब कि ये पॉइंट इसको सेटिस्फाई नहीं करता, सही है। अगर मैं रखता हूँ पॉइंट वन कॉमा टू, क्या करता है सेटिस्फाई, रखते हैं y is equal to two into one, तो y to आ रहा है, x को मैंने वन वन रखा, y मेरा क्या आ गया टू आ गया, मतलब कि सेटिस्फाई करता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन इसमें थे। तो दोस्तों इस चैप्टर में बहुत टफ चीज़ नहीं थी, कुछ क्वेश्चन अच्छे थे। एक क्वेश्चन था जो जो सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट में था, F is equal to nine by five C plus thirty two, ये क्वेश्चन था लास्ट बार मैंने करवाया था लास्ट लेक्चर में, इसको आप जरूर कर लेना, ठीक है। इसमें आपसे पूछा था कि इसका ग्राफ ड्रॉ करना है, सी की डिफरेंट वैल्यू है तो एफ की क्या वैल्यू आएगी, एफ की वैल्यू दे रखी है, सी की वैल्यू क्या आएगी, सी ज़ीरो है तो एफ कितना हो जाएगा, एफ ज़ीरो है तो सी कितना हो जाएगा। ये सब क्वेश्चंस थे, अच्छे क्वेश्चंस थे, ऐसे ही क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको चैप्टर समझ में आएगा ठीक से, इसको मल्टीपल टाइम्स देखिए, क्लियर हो जाएगा। और कोई भी दिक्कत अगर आपको आती है तो मुझे प्लीज़ कमेंट करिए, ठीक है। इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपना प्यार देते रहिए इस तरीके से। Have a nice day.